Market Maharathi segment में आज ET Now Swadesh के मेहमान हैं गौतम, और गौतम हमारे साथ जुड़ रहे हैं गोल्डीलॉक्स से। और Gautam Shah ऑफकोर्स बहुत डिफरेंशिएटेड स्ट्रेटेजिस्ट हैं। वो 70-80% चार्ट्स एंड टेक्निकल सेटअप को स्टडी करते हैं, उसके अंदर मैक्रो डालते हैं, थोड़ा फंडामेंटल का भी फ्लेवर, तो एक पूरी तस्वीर हमारे लिए बना के लाते हैं। गौतम गुड मॉर्निंग, बहुत दिनों बाद आपसे बात हो रही है, तो काफ़ी कुछ है बात करने के लिए। सबसे पहले आप ये बताएं गौतम कि जो बाजार का सेटअप है, पंद्रह दिन में एक एक्सट्रीम फियर जोन से कि भाई शायद मोदी जी वापस लौट के नहीं आ रहे हैं, कंटिन्यूटी नहीं रहेगी, सो थोड़ा न्यूट्रल जोन में आई, लेकिन इस इस जर्नी में बहुत सारे लोगों का माल छूट गया, मिड कैप में काफ़ी वॉलेटिलिटी रही। सबसे पहले आप बाजार के सेटअप के बारे में बताएं, ओनरशिप के बारे में, पोजिशनिंग के बारे में बताएं, क्योंकि बड़ा इवेंट तो लाइंड अप है और उसके पहले वॉलेटिलिटी होती भी है।
देखिए, मार्केट एक अच्छे कंसोलिडेशन, लंबे कंसोलिडेशन में है और ये चार महीना से जारी है और इस पीरियड में हम ग्रीड और फियर में ऑसिलेट हो रहे हैं, क्योंकि बाजार हजार पॉइंट चलता है तो लगता है कि सब कुछ ठीक है और उसके बाद वो वहां से गिर जाता है और फिर जब गिरता है तो लगता है कि चलो अब तो सब खराब हो गया और उसके बाद वो वापस घूम जाता है। तो I think global market strong है, लिक्विडिटी हमारी इतनी स्ट्रांग है, उसके कारण ये मार्केट एक हेल्दी रेंज बाउंड कंसोलिडेशन में चला गया। अगर ये पुराने जमाने का बुल मार्केट होता तो हम अब अब तक 10 से 15 परसेंट गिर चुके होते, बट क्योंकि इतनी स्ट्रांग लिक्विडिटी और ग्लोबल मार्केट्स इतने स्ट्रांग है, मार्केट एक क्लियर रेंज में है, 21,800 ऑन the down side और 22,800 ऑन the upside. और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि लास्ट अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में हमने बहुत अच्छा रैली देखा, 19,000 से लेकर 22,500, 800 तक, तो इस थोड़ी बहुत कंसोलिडेशन बनती थी। अभी भी चार्ट्स में ऐसा कोई कॉन्फिडेंस है नहीं कि बाजार यहाँ से भाग जाएगा और मेरे हिसाब से मार्केट को सिर्फ मेजोरिटी से मतलब है। लोग इतना स्पेकुलेशन कर रहे हैं कि क्या नंबर्स आएंगे जून फोर्थ को। ऑनेस्टली क्योंकि मैंने कुछ इलेक्शंस देखे हैं, मेरा ये मानना है कि मार्केट को सिर्फ मेजोरिटी से मतलब है। अगर मेजोरिटी आ जाती है तो मार्केट वैसे भी जून से स्टेबल हो जाएगा। तो ये इलेक्शन रिलेटेड वॉलेटिलिटी है। इस वीकनेस में अच्छे स्टॉक्स में काम कीजिए, अच्छे स्टॉक्स में बाइंग कीजिए, मार्केट ज्यादा नहीं गिरेगा। हो सकता है कि तीन चार परसेंट की शेकआउट और आ सकती है और वो आएगा अगर 21,850 क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक होता है। और ऑन the upside 22,350 सबसे इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है। आज सुबह हम उसके पास गए थे और अगर 22,350 कभी निकल जाए तो I think तेजी वापस वापस बन जाएगी। तो अभी रेंज बाउंड मार्केट है, अच्छे सेक्टर्स में रहिए, फार्मा में रहिए, एफएमसीजी में रहिए, मेटल्स में रहिए, सेलेक्टिव स्टॉक्स में काम कीजिए और निफ्टी को ज्यादा मत देखिए क्योंकि वो आपको कंटिन्यूअसली कंटिन्यू कंफ्यूज करेगा।
जी बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और स्टॉक्स के बारे में बात कर लेते हैं। उस स्पेसेस जो आपने बताई, एफएमसीजी में बहुत शानदार काम हुआ। हमने देखा कि चार बड़ी कंपनियों ने बैक टू बैक ये बात कही अपनी अर्निंग्स कॉल में, रिजल्ट्स के बाद, सॉफ्ट रिजल्ट्स के बाद भी कि शायद वैल्यू आपके वैल्यू हिस्से में भी बाइंग आ रही है, रूरल में बाइंग आ रही है, ब्रिटानिया, मैरिको, डाबर, एचयूएल, आपको भी एफएमसीजी पसंद आता है। इसमें आपका, आपकी जो लिस्ट है वो प्रेफरेंस वाइज सबसे ज़्यादा आपको सेटअप कहाँ बढ़िया नजर आता है?
देखिए, पहले तो एक चीज देखना पड़ेगा कि एफएमसीजी पिछले छह महीने से कंसोलिडेशन में था, उस उस सेक्टर ने कुछ नहीं किया उस जमाने में जहाँ हर कोई स्टॉक, हर कोई सेक्टर मार्केट में अच्छा कर रहा था। और हमने ये कोविड टाइम से देखा है कि हर सेक्टर का अपना एक जमाना होता है। You know, एक बार था जब आईटी चलता था, फिर कैपिटल गुड्स ने इतना अच्छा मूव दिया, रियल एस्टेट मूव किया, मेटल्स हमारा फेवरेट रहा है चार महीनों से और अभी भी काफी स्ट्रांग है। वैसे ही मुझे लग रहा है कि एफएमसीजी में एक बड़ी टर्न अराउंड है जो चार्ट्स में दिख रही है और फंडामेंटल्स में भी अब वो दिखने लगा है। तो ये जो कॉम्बिनेशन है टेक्निकल्स और फंडामेंटल्स का, ये मुझे कहता है कि यहाँ से 10 से 12 परसेंट की मूवमेंट इंडेक्स में आ सकती है और इंडेक्स 60,000 तक जा सकता है। 58,000 उसका लाइफ टाइम है एफएमसीजी इंडेक्स का। और अगर आप स्टॉक्स की बात करें तो आईटीसी हमारा टॉप पिक है, क्योंकि मुझे लगता है कि खोने के लिए कुछ नहीं है और पाने के लिए यहाँ पर यहाँ यहाँ पर 100 से 120 रुपए की तेजी आराम से आ सकती है। This will be followed by Britannia, जिसकी चार्ट काफी अच्छी है, हिंदुस्तान यूनिलीवर जो एक डार्क हॉर्स कैंडिडेट हो सकता है, और डाबर एंड मैरिको। सो सारे स्टॉक्स के सेटअप्स अच्छे हैं, कुछ ज्यादा अच्छे कुछ कम अच्छे, बट इन, इन, इन uh, सब शेयरों में अगर आपके व्यूअर्स खरीदारी करेंगे तो आई थिंक पैसा बनना चाहिए।
दिया आईटीसी, ब्रिटानिया, फिर डाबर, मैरिको। चलिए हम ये मेटल्स के बारे में बात करते हैं। मेटल में भी लोग कह रहे हैं कि शायद 2024 मेटल का साल हो सकता है। इनफैक्ट हमने देखा बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं। हिंडाल्को जो है नोवेलिस को लिस्ट करना चाहता है। वेदांता ने एक समय में डेट का इतना बड़ा प्रॉब्लम हो गया था, 260 तक चला गया था, अब पैसा रेज कर रहे हैं, सब चीज़ें बदल गई, बट स्टील में भी काम हो रहा है। वहाँ भी एक तो मेटल इंडेक्स के बारे में बताएं और फिर अपनी प्रेफरेंस।
देखिए, हाँ, लोग तो अभी इसके बारे में बात कर रहे हैं क्योंकि बाजार में अच्छी तेजी आई है, but at the starting of the year I think हम लोग ने दो ट्रेड बताया था। हमने ये कहा था कि twenty twenty four will be the year of gold and silver, and we also said 2024 will be a year जहां metals can be a dark horse candidate. तो पिछले चार महीनों में तो इतनी अच्छी तेजी आई है, it's caught a lot of people by surprise, क्योंकि फंडामेंटल टेलविंड दो महीने पहले नहीं था, अब है because of the China recovery. There are factors जिसके बेसिस पे लोग बात कर रहे हैं और मुझे लग रहा है कि यहाँ, यहाँ से भी मेटल्स इंडेक्स में हजार पॉइंट की तेजी आएगी, तो 10,700 तक मेटल्स इंडेक्स जा सकता है। हमारा फेवरेट है जेएसपीएल, जो हमने एक डेढ़ महीना पहले कवर किया था as one of our long term picks, और मुझे लगता है कि जीएसपीएल में यहाँ से 20 से 25 परसेंट की तेजी और आ सकती है। This will be followed by SAIL और नाल्को, जहां पर पीएसयू एंगल भी है और मेटल्स एंगल भी है, हमारे फेवरेट्स रहे हैं और मुझे लग रहा है कि यहाँ से भी इनमें 20 से 25 परसेंट की तेजी आराम से आ सकती है। टाटा स्टील एक डार्क हॉर्स कैंडिडेट हो सकता है, it is always due for a rally, और हो सकता है कि अगले छह महीनों में हम टाटा स्टील को 200 के के ऊपर ट्रेड करते हुए देखें। और जेएसडब्ल्यू स्टील और वेदांता में भी मुझे ज्यादा डाउनसाइड नहीं लगती है। तो आपका पोर्टफोलियो का अच्छा पोर्शन आई थिंक मेटल्स में होना चाहिए, मोमेंटम अच्छी है। कल बाजार चला तो देखिए मेटल्स इंडेक्स कैसे अपने लाइफ टाइम हाइस पे वापस आ गया जल्दी से।
आपने फार्मा का जिक्र किया, फार्मा स्टॉक्स में आपको किस तरह के मूव नजर आए? यहाँ पे तो मिड कैप भी चलना शुरू हो गए हैं कुछ फार्मा में। आपके रेडार पे कौन से फार्मा स्टॉक्स हैं?
देखिए, अभी तो टॉप क्वालिटी फार्मा में रहना चाहिए, आई थिंक वही बनता है, क्योंकि टॉप क्वालिटी फार्मा कंपनीज भी आपको मिड कैप रिटर्न्स दे रही है। अगर आप जाइडस लाइफ को देखें, सन फार्मा को देखें, इतनी अच्छी मूव्स है जो आपको मिड कैप और स्मॉल कैप फार्मा में मिलती है। ये सब अच्छे कंपनीज है, समझे हुए कंपनीज है, अच्छे अर्निंग्स है, चार्ट्स गजब के हैं, रेशियो चार्ट्स बहुत अच्छे हैं। इसको अगर आप निफ्टी से कंपेयर करें तो पता चल रहा है कि एक मेगा ट्रेंड में है। और फार्मा इंडेक्स भी पिछले तीन महीने एक, एक रेंज में था और मुझे लग रहा है कि अगले एक डेढ़ हफ्ता में वो ब्रेकआउट कर जाएगा। अगर वो होता है तो फार्मा इंडेक्स में भी दस परसेंट की तेजी आनी चाहिए। सो स्टॉक्स में हमारा फेवरेट सन फार्मा है, सिप्ला जो हमारे टॉप ऑफ द लिस्ट है, फॉलोड बाय डॉक्टर रेड्डीज, और डीवीज लैब एक डार्क हॉर्स कैंडिडेट है क्योंकि वो काफी टाइम से एक रेंज में है। अगर वो चार हजार के ऊपर निकलता है तो वहां पर भी अच्छी तेजी आनी चाहिए। मिड कैप फार्मा में थोड़ा सा केयरफुल रहिए इस लेवल्स पे, that will be my advice.
चलिए बैंक निफ्टी की बात कर लें, वहाँ पे कुछ बैंक तो बहुत ज़बरदस्त मूव दिखा रहे हैं, आईसीआईसीआई एक्सिस जैसे, और यहाँ कोटक में प्रेशर, आपके एचडीएफसी भी लोग तो बहुत लेना शुरू कर दिए, बट बहुत कोई डिसाइसिव मूव नहीं आया। पहले बैंक निफ्टी पे व्यू दें और उसके बाद with in banks, BOB, SBI, ढेर सारे बैंक्स हैं, आप बताएं आपकी प्रेफरेंस कैसी दिखती है।
देखिए, बैंक निफ्टी एक पेंडुलम की तरह रहा है। पिछले तीन चार महीनों में वो ऊपर में पचास हजार का उसका रेंज है, नीचे में फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड का रेंज है और इसी में ही काफी ऊपर नीचे हुआ है। तो it's actually been a traders delight, but investors के लिए काफी चैलेंजिंग रहा है क्योंकि जब भी एचडीएफसी चलता है सबको लगता है कि चलो अब वो मौका आ गया कि एचडीएफसी चलेगा, और वो होता नहीं है और वो काफी ओवर ओन्ड है। और उसी पीरियड में अगर आप आईसीआईसीआई बैंक को देखिए, एकदम स्टेडी रैली है। एसबीआई को देखिए जो हमारा फेवरेट रहा है, मैं जब भी आपके चैनल में आया हूं पिछले छह महीनों में मैंने इसके बारे में कहा, वो अभी भी स्ट्रांग है और मुझे लगता है कि हजार के लेवल तक चला जाएगा। तो बैंक निफ्टी एक वॉलेटाइल इंडेक्स है, ज्यादा डाउनसाइड अपसाइड दोनों नहीं है। यहाँ पर ओवर कमिटमेंट करके फायदा नहीं है। अगर आपको कमिट करना है तो आईसीआईसीआई में रहिए, प्राइवेट बैंक्स में, एसबीआई में रहिए, पीएसयू बैंक्स में। ये दोनों स्टॉक बैंक निफ्टी और निफ्टी को आउट परफॉर्म करेंगे।
अदानी ग्रुप स्टॉक्स भी कल जो है एक अच्छा बॉटम बना के ऑलमोस्ट अदानी एंटरप्राइज अट्ठाईस सौ चला गया था। काफ़ी काफ़ी दूसरे स्टॉक्स भी अदानी ग्रुप के एक्टिव हो गए हैं। कुछ चार्ट्स पे आपको नजर आ रहा है किसी में काम करना चाहिए, देख रहे हैं आप ये ग्रुप?
देखिए, ऑब्वियसली अगले पंद्रह बीस दिन में क्या होता है इलेक्शंस में, I think that will have a bearing on many of the you know companies that are listed on our markets. So वो उसको थोड़ा सा ध्यान में रखना चाहिए। और हम क्या है अभी थोड़ा सा लो बीटा में चले गए हैं क्योंकि अभी हाई बीटा में रह के फायदा नहीं है। इंडिया विक्स बीस के लेवल के आसपास है, मार्केट में वॉलेटिलिटी जारी है, इलेक्शंस में इतनी बात हो रही है कि कब कहाँ क्या होगा। नॉन इवेंट लगता है, आई थिंक जो लोगों की एक्सपेक्टेशंस है वैसे ही जाना चाहिए, बट वॉलेटिलिटी तो है।
तो अगर निफ्टी 22,350 के ऊपर निकलता है तो हम वापस हाई बीटा में चले जाएंगे और तब अडानी ग्रुप स्टॉक्स में आप काम कर सकते हैं। अगर आपका 6 से 12 महीना का व्यू है तो सारे अडानी स्टॉक्स अच्छे लगते हैं और मेरे हिसाब से यहाँ से रिटर्न देंगे। बट अगर आप 2 से 4 वीक के हिसाब से देख रहे हैं तब उनमें मत काम कीजिए, तब लो बीटा स्टॉक्स में काम कीजिए।
एक्सप्लेनेशन दिया आपने गौतम, बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन दिया। मुझे यार विक्स के बारे में बताएं। हम सब लोग यहाँ पे चैनल पे ईटी नाउ स्वदेश पे और ईटी नाउ पर भी ये बात डिस्कस कर रहे हैं कि ये वन साइडेड पिछले बारह दिनों में दस दिन तक विक्स चलती रही है, बीस तक आ गई है। इसका क्या मतलब निकालना चाहिए? क्या कॉशन बढ़ रहा है बाजार में? आ, लोग ज़्यादा सतर्क हो गए हैं ऑप्शंस वाले। आप, आप आपने क्या देखा इस ज़बरदस्त विक्स की रैली को?
अजय जी, मैं मार्केट में 2003 से हूँ, तो पीछे पिछले 21 सालों में मैंने काफी इलेक्शंस देखे हैं और मार्केट में कैसा एक्शन रहता है one month two months before the elections. मैंने ये 2004 में भी देखा, 2009 में भी देखा, 2014 में भी और 19 में भी देखा कि एक डेढ़ महीना पहले विक्स में एक बड़ी राइज आती है। अब this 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 is also because of काफी लोग हेज पोजीशंस लेते हैं अपने पोर्टफोलियो के अगेंस्ट में, विच इज ओनली फेयर, और थोड़े बहुत स्पेकुलेटिव शॉर्ट्स भी रहते हैं। इसके कारण विक्स में थोड़ी सी मूवमेंट आती है, but as you get closer to the date मेरे हिसाब से विक्स धीरे धीरे वो कम हो जाएगा, क्योंकि एनी विच वे लोग थोड़ा सा ज्यादा ही कंजर्वेटिव हो रहे हैं इस इलेक्शंस के चलते, जो मुझे लगता नहीं है कि ज्यादा कुछ होना होने वाला है। बट अगर आप हिस्टोरिक स्टैंडर्ड्स के हिसाब से देखें तो जब भी विक्स 25 से 27 के जोन में जाता है वो वहां टॉप आउट कर जाता है। तो अभी हम 20-21 के आसपास है, थोड़ी बहुत और चल सकता है, बट 25 के आसपास टॉप आउट कर सकता है और वहां पर अगर वो विक्स जाता है तो आप इन्वेस्टमेंट पोजीशंस को बढ़ाइए, because that will be the best risk reward.
बहुत शानदार आपने एक्सप्लेनेशन दिया। वापस एक बार मैं एक और हिस्से के बारे में बात करना चाहूँगा। आ, उसके सेक्टर लीडर में हमने एक बड़ा ब्रेकआउट देखा, फिर साइडवेज चला गया। लेकिन केमिकल्स की बात कर रहा हूँ मैं, यूपीएल में हमने आठ नौ परसेंट का मूव देखा था कुछ कमेंट्री पे, लेकिन दूसरे केमिकल स्टॉक्स जो हैं कुछ दिनों में चांस ले लेके, टर्न ले लेके चलना शुरू हो गए। ये चार साल का एक इनका वनवास रहा है। क्या आपको कोई अर्ली साइंस दिख रहे हैं लार्ज कैप केमिकल्स में टर्न अराउंड के, या आप एविडेंस को देखेंगे उसके बाद टच करेंगे स्पेस को?
देखिए, डेढ़ साल के लिए ये स्टॉक्स ने आपको टू एक्स, फाइव एक्स से टेन एक्स दिया, तो आई थिंक उस इतने बड़े मूव के बाद कंसोलिडेशन बनता था। ये कुछ ज्यादा ही हो गया है, दो ढाई साल से ये कंसोलिडेशन चल रहा है। बट अगर आप कस्टम इंडेक्स को देखें जो हम बनाते हैं गोल्डीलॉक्स में एक कस्टम केमिकल्स इंडेक्स, वहां पर हमने ब्रेकआउट देखा और मुझे लग रहा है कि वहां पर मोमेंटम और ट्रेंड वापस आ चुकी है। बट क्या आप हर तरीके के स्टॉक ले सकते हैं? The answer is no. हमारा फेवरेट है दीपक नाइट्रेट, हमारा फेवरेट है आरती इंडस्ट्रीज। मुझे लगता है कि ये दो स्टॉक यहाँ से आउट परफॉर्म कर सकते हैं। हमें एसआरएफ भी अच्छा लगता था, बट पोस्ट रिजल्ट्स वो वापस lower end of the range में चला गया। But overall as a basket I think chemicals मेरे हिसाब से अच्छा रिटर्न देना चाहिए और फंडामेंटली साउंड कंपनीज को अगर आप इस लेवल्स पे लेते हैं तो आपकी रिस्क रिवॉर्ड अच्छी है, गिरने के लिए पांच से सात परसेंट, बढ़ने के लिए बीस से तीस परसेंट।